पहले बाजार की चाल देख लेते हैं कि बाजार आज किस तरह से परफॉर्म कर रहा है। बाजार आज रिकवरी की कोशिश हुई, लेकिन दिन की ऊंचाई से फिर से फिसल चुका है। एक अच्छी रिकवरी की कोशिश थी, अच्छी तेजी के साथ कारोबार हुआ दिन के दौरान, लेकिन फिर से फिसला। अब ऊंचाई से देखें तो Nifty करीब करीब अब 400 अंक फिसल चुका है, फिर से तेजी से नीचे आ रहा है, 25,100 के नीचे आ चुका है। bank nifty भी 160 अंक गिर चुका है, यहां पर भी गिरावट बढ़ती जा रही है। हरे निशान से लाल निशान में bank nifty भी आ चुका है। आज कहां पर सपोर्ट है और कहां से दबाव है? सरकारी बैंकों में आज तेजी दिख रही है और वहां पर bank of Baroda top gainer है, 4% की तेजी वहां पर दिख रही है, लेकिन वहां पर भी ऊंचाई से देखें तो दबाव बना है। इंडियन बैंक, केनरा बैंक भी यहां पर मजबूती के साथ कारोबार कर रहे हैं। एक और सेक्टर जहां पर आज कमजोर बाजार में भी उतार चढ़ाव भरे माहौल में भी तेजी दिख रही है, वो है IT sector. Infosys, Tech Mahindra, Wipro जैसे शेयर में 1.5 से 2% की तेजी बरकरार है। रियल्टी पर दबाव है, गोदरेज प्रॉपर्टीज आज 4% फिसला है। लेकिन चलिए अब चलते हैं अपने सहयोगी अंश विलवार के पास कि ब्रॉडर मार्केट में क्या कुछ हो रहा, हो रहा है। अंश हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में। अंश, सबसे पहले बहुत बहुत बधाई आपको, हमने 3 साल पूरा कर लिया है और और बाजार का प्रदर्शन आज आपको कैसा दिख रहा है?
जी बिल्कुल, आपको भी।
कौन से ऐसे पॉकेट्स है जहां पर दबाव दिख रहा है और कहां रिकवरी की कोशिश है या अच्छी मजबूती दिख रही है?
जी बिल्कुल, जैसे हमारे यहाँ भी फुल ऑफ एनर्जी है आज के दिन हमारे ऑफिस में, क्योंकि हमारे थर्ड एनिवर्सरी है। सेम अगर हम देखें तो बाजार में भी काफ़ी एनर्जी दिख रही है। मार्केट शुरू तो पहले फ्लैट हुआ, उसके बाद में ऊपर चढ़ा कुछ 300-400 अंक, उसके बाद में Nifty वहां से अभी कुछ एक घंटे पहले ही, एक घंटे के अंदर ही कुछ साढ़े तीन सौ चार सौ अंक गिरता हुआ भी नजर आया। तो आज काफ़ी स्ट्रॉन्ग वॉलेटिलिटी दिख रही है बाजार में। अगर पिछले 4-5 सेशन से देखें तो धीरे-धीरे नीचे सरकता हुआ ही दिख रहा है मार्केट, तो यहाँ पे काफ़ी बेयरिश सेंटिमेंट बनता हुआ दिख रहा है ओवरऑल पूरे ब्रॉडर इंडाइसेस में भी। मिड कैप स्मॉल कैप की बात करें तो ये भी हमें दोनों लाल निशान में दिख रहे हैं, इसमें भी थोड़ी रिकवरी दिखी थी, लेकिन जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि 12 बजे के आसपास से एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आई, जिसके वजह से पूरा ही मार्केट नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इस गिरते हुए मार्केट में अगर हम देखें कि कहाँ पे थोड़ा रिलीफ, थोड़ा सा होप दिख रहा है, तो सेक्टर की बात करते हैं। बेस्ट परफॉर्मिंग सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे हमें PSU bank इंडेक्स नजर आता है, जो कि अच्छी तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। इसकी लिस्ट में देखें तो यहाँ पे bank of Baroda, Indian bank और कैनरा बैंक जैसे स्टॉक्स नजर आ रहे हैं, जिनमें अच्छी खरीदारी हो रही है। सब में ही 1 से 3% की अच्छी बढ़त होती हुई नजर आ रही है। साथ ही साथ बैंक ऑफ बड़ौदा का भी चार्ट देखें तो इसमें एक अच्छा ब्रेकआउट आता हुआ नजर आ रहा है। तो जहां पर यहाँ पे थोड़ा सा, अ, कंसोलिडेशन हो रहा था अब तक, वो अब जाके काफी पॉजिटिव होता हुआ दिख सकता है। अब अगर वर्स्ट परफॉर्मिंग सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे हमें Nifty रियल्टी इंडेक्स नजर आता है। अगर इसका चार्ट देखें, पूरा हिस्टोरिकल डेटा निकाल के देखें तो इसकी जो गिरावट हो रही है इस हफ्ते की, वो अब तक की सबसे बड़ी गिरावट है अगर हम एब्सोल्यूट टर्म्स में देखें तो। तो Nifty रियल्टी में काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेरिश सेंटिमेंट बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन जब एकदम बेरिश सेंटिमेंट बन जाता है तब कहीं ना कहीं थोड़े से पॉजिटिव होप्स भी आ जाते हैं, क्योंकि जब इतनी बिकवाली कर रहे हैं तो फिर आगे जाके यहाँ पे बायस नहीं रहते हैं, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक रिवर्सल आने के संकेत भी रहते हैं। लेकिन चलिए अब Nifty रियल्टी की बात ही कर रहे हैं तो इसमें टॉप लूजर्स भी देख लेते हैं। इस लिस्ट में देखें तो यहाँ पे हमें गोदरेज प्रॉपर्टीज, मैक्रोटेक डेवलपर्स और फिनिक्स मिल्स जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं, जिनमें कुछ हल्की बिकवाली नजर आ रही है। गोदरेज प्रॉपर्टी देखें यहाँ पे चार परसेंट की गिरावट नजर आ रही है। ये वो स्टॉक है जो पूरे Nifty रियल्टी इंडेक्स को काफी स्ट्रांगली नीचे की तरफ खींचता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो ऑल टाइम हाई स्टॉक्स में वैसे तो कई सारे स्टॉक्स रहते हैं, आज के दिन में हमें काफी लिमिटेड स्टॉक्स नजर आ रहे हैं। अगर लार्ज कैप में देखें तो यहाँ पे नौकरी दिख रहा है इन्फो एज, जो कि कुछ डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ भी ट्रेड कर रहा है। तो इस गिरते हुए मार्केट में अगर ये स्टॉक पॉजिटिव रह रहा है, ऑल टाइम हाई लगा रहा है, तो अगर मार्केट में थोड़ा सुधार आता है, ऊपर की तरफ जाता है, तो ये स्टॉक में काफ़ी अच्छा उछाल और काफ़ी स्ट्रांग पॉजिटिव मोमेंटम बनता हुआ नजर आ सकता है। दूसरे बात करें तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स की बात कर लेते हैं। स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स की लिस्ट देखें तो यहाँ पे एवेन्यू सुपरमार्केट, सुपरमार्ट, वरुण बेवरेजेस और डीएलएफ जैसे स्टॉक नजर आ रहे हैं, जिनमें तीनों ही स्टॉक्स में काफ़ी बिकवाली नजर आ रही है, साथ ही साथ भारी वॉल्यूम के साथ। तो ये बताता है कि इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो इन स्टॉक्स में काफ़ी जा चुका है, जिस वजह से सिर्फ बिकवाली नहीं वो भी भारी वॉल्यूम के साथ इसमें बिकवाली होती हुई नजर आ रही है। तो इन तमाम स्टॉक्स पर नजर रखें।
ओके, शुक्रिया अंश पूरी डिटेल्स बताने के लिए कि मार्केट में क्या कुछ हो रहा है और कहां पर कमजोरी दिख रही है और कहां पे इस कमजोर बाजार में भी तेजी दिख रही है। अब हमारे साथ एक खास मेहमान है, जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज के senior vice president Gaurang Shah है। शुक्रिया गौरांग सर, हमेशा की तरह आप हमारे दर्शकों को लगातार मदद कर रहे हैं। सर, एक एक करके मैं जो यहाँ पर अब बीटन डाउन जो शेयर्स हैं उनकी बात करूंगा। डी मार्ट सबसे पहले बताइए, एवेन्यू सुपर मार्ट, यहाँ पर आज करीब करीब साढ़े तीन परसेंट की गिरावट दिख रही है। ब्रोकरेज हाउसेस की सेल रेटिंग का भी यहाँ पर दबाव है। क्या लग रहा है आज की गिरावट में क्या करना चाहिए डी मार्ट में सर?
बहुत बहुत धन्यवाद विश्वमोहन जी आपका, सभी को प्रणाम और शुभ दिन हमारे तरफ से। डीमार्ट पर टिप्पणी करने से पहले ET Now Swadesh के बेमिसाल और सुनहरे तीसरी सालगिरह पर परमात्मा से प्रार्थना है कि आप इसी प्रकार से, आप आपकी टीम इसी प्रकार से लोगों का मार्गदर्शन करते रहें। अलग-अलग कार्यक्रम में आप जो मुहिम चलाते हैं, शेयर बाजार सबका अधिकार उदाहरण के तौर पर, इससे लोग जागरूक होते हैं और हम जैसे निमित्त को एक साधन मिलता है लोगों तक पहुंचने के लिए, तो हमें भी आपके सफर में शामिल करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और परमात्मा से प्रार्थना है आप इसी तरीके से आगे बढ़ते रहें। अब आते हैं प्रश्न के ऊपर। तो देखिए, डीमार्ट एवेन्यू सुपरमार्ट ये एक स्टॉक ऐसा है जिस पर हमने निरंतर लंबी अवधि के लिए निवेश की राय दी है। आज मेरे ख्याल से कोई एक संस्थागत निवेशक के तरफ से बिकवाली की राय आई है और उसी विदेशी संस्थागत निवेशक कोई दूसरी कंपनी है जहां पर खरीदारी की राय दे रहे हैं। तो ये थोड़ा बहुत असमंजस परिस्थिति वाली बात है, लेकिन हमें बिल्कुल विश्वास है जिस प्रकार से पिछले वित्तीय वर्ष में नए स्टोर्स खोले गए थे उसका योगदान धीरे धीरे करके बैलेंस शीट पर आएगा और जिस प्रकार से नेटवर्क इनका बढ़ता जाएगा। हाँ, एक बात बिल्कुल है, क्विक कॉमर्स के तरफ से थोड़ी बहुत प्रतिस्पर्धा है, लेकिन ये काफी सक्षम है टेक्नोलॉजी को भी लेकर के। तो अगर लंबी अवधि का निवेश है तो मेरे ख्याल से आपको किसी भी तरह की चिंता करने की जरूरत नहीं है। और अगर निवेश लायक पूंजी है और जोड़े, और अगर किसी को नया निवेश करना है तो हम उसकी भी राय देंगे।
भी कर सकते हैं, लंबी अवधि का नजरिया रखें, डेफिनेटली यहाँ पर आपको फायदा होगा, ऐसा गौरांग सर मानते हैं। गेल पर सर बताइए क्या लग रहा है, आज के सत्र में तीन परसेंट की गिरावट दिख रही है, क्या आज की गिरावट में खरीदें?
तो ये पूरा खेल है कच्चे तेल के दाम का। अंतर्राष्ट्रीय स्तर में जिस तरीके से घटनाक्रम खाड़ी देशों में हो रहा है और जिस प्रकार से कच्चे तेल में उबाल आया है, ये पहली बात है। दूसरी बात है, हमारे देश में भी कुदरती भंडार बहुत है, लेकिन समय अनुसार नीतियों में बदलाव न होने के कारण जो एनईएलपी पॉलिसी, जो एक्सप्लोरेशन पॉलिसी है, वो थोड़ी बहुत हमारी गति फीकी पड़ गई थी, लेकिन फिर से नीतियों में बदलाव किया गया है और एक्सप्लोरेशन कंपनीज को मेरे ख्याल से इसका फायदा आने वाले समय में मिलेगा, क्योंकि हमारा पर हमारे देश में कुदरती भंडार है, जमीन में, समुद्र में और बहुत ही गहरे समुद्र में। तो वहां पर एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी धीरे-धीरे करके शुरू होगी, जिससे गेल या फिर ओएनजीसी जैसी कंपनियां हैं, इनको बहुत बड़ा फायदा मिलेगा। 280 तक के लक्ष्यांक के लंबी अवधि के लिए गेल पर।
जो करंट लेवल है यहाँ से चालीस रुपए की गुंजाइश तेजी की लग रही है गौरांग सर को, तो आप यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं इस गिरावट में। एक और स्टॉक है पिडिलाइट, यहाँ पर क्या व्यू बन रहा है सर? आज के सत्र में यहाँ भी काफी कमजोरी दिख रही है, आगे क्या तेजी आपको दिख रही है, करंट लेवल पे खरीदना चाहिए और वेट करें?
देखिए, खरीदारी करना, समय और दाम देखना मेरे ख्याल से अनिवार्य नहीं है जब तक जहां तक आप हमें पूछते हैं, क्योंकि हम बुनियादी दर के आधार पर लंबी अवधि के लिए मापदंड करते हैं। तो हमारे लिए तो समय भी सही है और जो भी स्तर है वो भी सही है। सिर्फ एक ही रणनीति आपकी ये होनी चाहिए कि आपको पूरी ताकत लगा करके निवेश नहीं करना चाहिए। शुरुआत कीजिए 20%, 30%, 40% जो भी आपके पास जोखिम झेलने की क्षमता है, और फिर जब भी गिरावट आती है तो उसको धीरे-धीरे करके आपको जोड़ना चाहिए। इस गिरावट से पहले विश्वमोहन जी, इस स्टॉक ने अच्छा खासा ऊपर के तरफ का दायरा भी दिखाया था और स्पेशलिटी और एग्रोकेमिकल्स को लेकर के तो हमें लग रहा है कि China plus one, Europe plus one जिस प्रकार से बदलाव हुआ है, कारोबार जिस प्रकार से बाकी अन्य देश किसी एक देश के साथ करते थे और अब महामारी के बाद जो पूरा परिवर्तन हुआ है, उसका सकारात्मक सा असर स्पेशलिटी और एग्रोकेमिकल्स पर पड़ेगा, जहां पर पिडिलाइट या फिर पीआई इंडस्ट्रीज जैसी कंपनियां हैं, विनती ऑर्गेनिक्स जैसी कंपनियां हैं, इनको भी फायदा मिलेगा।
ओके, ये अब सरकारी बैंकों की बात करते हैं, यहाँ पर आज अच्छी तेजी दिख रही है। बैंक ऑफ बड़ौदा देखिए करीब करीब चार परसेंट की मजबूती दिखा रहा है, बाकी बैंक्स में भी ठीक ठाक तेजी दिख रही है। पीएसयू बैंक्स से कुछ टॉपिक आपकी तरफ से सर?
तो इस श्रेणी में जो सूची है वहां पर करीबन पांच या छह नाम है, अगर मेरी याददाश्त सही है तो। और आज सुबह मेरे ख्याल से बाजार खुलने से पहले या बाजार खुलने के तत्पश्चात ही एचडीएफसी ने अपने जो एडवांसेस और लोन्स थे उसकी गाइडेंस के आंकड़े दिए थे। हमारी सोच और विचारधारा ये कहती है कि ये ग्रोथ जो है, ऋण की मांग जो है और सकारात्मक असर ग्रॉस नेट एनपीए पर, ये सिर्फ निजी बैंक तक सीमित नहीं रहेगा। सरकारी बैंकों ने भी मेरे ख्याल से काफी अच्छा काम किया है, जिससे बैलेंस शीट की परिस्थिति सुधरी है। State Bank of India, Bank of Baroda, Bank of India, Canara Bank, Indian Bank और पीएनबी, ये छह नाम है। और ये छह नाम जो हमने अभी-अभी आपके समक्ष रखे हैं वो बहुत ही सक्षम और मजबूत बैंक है, सरकारी बैंक, जिसमें काफी बैंकों का विलय भी हुआ है और परिवर्तन बहुत अच्छा हो रहा है।
इस पीएसयू बैंकों में आपको लग रहा है कि जिस तरह से एक्सपेंशन होगा, लोन ग्रोथ दिखेगी, क्रेडिट बुक उनकी बढ़ेगी, उसका फायदा आगे दिखेगा और यहाँ पर सरकारी बैंक आपको कुछ पसंद है। आईटी सेक्टर कमजोर बाजार में भी इतने उतार चढ़ाव के बीच में भी अपनी तेजी बरकरार रखे हुए, डेढ़ डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी। दिग्गज आईटी कंपनियां इन्फोसिस, विप्रो, यहाँ पर ठीक ठाक तेजी दिख रही है। यहाँ से कुछ पसंद आ रहा है आईटी सेक्टर से सर, गौरांग सर?
तो इस प्रकार के बाजार में विश्वमोहन जी, जब अंतर्राष्ट्रीय स्तर से जो खबर आ रही है उसका असर हम देख रहे हैं। और आपने देखा होगा शुरुआत कमजोर हुई, फिर पूरी जो कमजोरी थी उसको हमने पीछे छोड़ करके ऊपर गए और फिर वापस नहीं, तो कुल मिलाकर के 600 पॉइंट की दोनों तरफ के ऊपर नीचे के दायरे nifty में देखे, 1200 पॉइंट के आसपास की गिरावट बढ़त और फिर गिरावट हम sensex में देख रहे हैं और nifty में भी वैसा कारोबार। तो ऐसे माहौल में दो क्षेत्र हमेशा लोगों के नजर में आते हैं, वो है आईटी और दूसरा है फार्मा। आईटी में भी करीबन छह या आठ विकल्प है, दिग्गज आईटी कंपनियां और मझौली और छोटी आईटी कंपनियां। दो दो नाम मैं दोनों में से रख देता हूं आपके सामने, टेक महिंद्रा और टीसीएस प्राथमिकता के आधार पर, छोट मझौली आईटी कंपनियों में परसिस्टेंट सिस्टम्स और कोफोर्ज, और छोटी आईटी कंपनियों में केपीआईटी टेक या फिर टाटा टाटा टेक्नोलॉजीज जैसी कंपनियां, टाटा एलेक्सी जैसी कंपनियां, ये भी काफी मजबूत और सक्षम है।
आईटी में आपको Tech Mahindra, TCS, Persistent, Coforge, Tata technology जैसी कंपनियां आपको पसंद आ रही है। शुक्रिया गौरांग सर, आपने वक्त निकाला, हमारे दर्शकों को गाइड किया कि इस उतार चढ़ाव भरे बाजार में, इस गिरावट भरे बाजार में आपको क्या करना है, कहां पर निवेश के मौके दिख रहे हैं।